हेलो दोस्तों, welcome to the civil services dream channel. दोस्तों, Lakshmikanth किताब जो है हम प्रीफर कर रहे हैं, पॉलिटी की सीरीज़ चल रही है यूपीएससी एग्ज़ाम के लिए। दूसरे एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी ये लेक्चर इंपॉर्टेंट है। तो हमने fundamental duties, fundamental rights, DPSP और हमने अमेंडमेंट टू द कॉन्स्टिट्यूशन तक कंप्लीट कर लिया है और आज का टॉपिक है हमारा Parliamentary System. तो दोस्तों आइए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों ये आर्टिकल 74 और 75 के तहत आता है Parliamentary System. ये सेंटर और स्टेट, मतलब कि दोस्तों हमारे यहाँ आपको पता होगा कि एक सेंट्रल लेवल पे काम करता है और एक स्टेट लेवल पे काम करता है, यानी कि हर राज्य में एक राज्य सरकार होती है और एक यूनियन गवर्नमेंट होती है, सेंट्रल गवर्नमेंट होती है, जिसका कोई पर्टिकुलर स्टेट नहीं होता, ठीक है। वो सारे यूनियन टेरिटरीज पे सारे स्टेट गवर्नमेंट्स, सेंट्रल गवर्नमेंट का रूलिंग होती है और बाकी जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वो थोड़ा सा डोमिनेंट होता है। तो ठीक है दोस्तों, आइए देखते हैं। तो आर्टिकल 74, 75 ये पार्लियामेंट्री के लिए, यानी कि सेंट्रल गवर्नमेंट यूनियन गवर्नमेंट के लिए है ये सेंट्रल लेवल पे, और स्टेट लेवल पे आर्टिकल 163 एंड 164 है, ठीक है। तो ये नेक्स्ट, ये दूसरे लेक्चर में हम सेपरेट पढ़ेंगे, अलग-अलग पढ़ेंगे। पहले हम आर्टिकल 74, 75 पढ़ेंगे जो यूनियन लेवल पे, यानी जो पार्लियामेंट कानून बनाती है, और फिर हम बाद में पढ़ेंगे 163, 164 जो स्टेट लेजिस्लेचर्स कानून बनाते हैं। जैसे कि मान लो कि यूपी में यूपी सरकार के तहत जो कानून बनते हैं वो आर्टिकल 163, 164 में आएगा, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे ये कहा गया है कि जो पा-, जो हमारा संविधान है वो पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट दिया है हम लोगों को, ठीक है। किस तरीके का गवर्नमेंट है? पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है। तो यहाँ पे जो है सेंट्रल स्टेट लेवल पे, दोनों लेवल पे Parliamentary System ही काम करती है। तो दोस्तों यहाँ पे जो है मॉडर्न डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट है, जैसे कि, अ, हम, हम डेमोक्रेसी में रहते हैं, ठीक है। तो मॉडर्न डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट जो है वो दो तरीके की होती है, एक पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट और एक होती है प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट, ठीक है। जैसे कि आपको पता है कि जैसे अमेरिका में है डोनाल्ड ट्रंप है, अभी इलेक्शन भी हुआ है। तो दोस्तों यहाँ पे जो, वहाँ पे जो सिस्टम है वो प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है। इसके बारे में भी हम डिटेल से पढ़ेंगे कि आखिर क्या डिफरेंस है पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में और प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में। तो हमने पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट क्यों अडॉप्ट किया, हमने प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट क्यों नहीं लिया। तो सबके दोनों के हम मेरिट्स डिमेरिट्स और हमने क्यों अडॉप्ट किया पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट, तो ये भी हम देखने की कोशिश करेंगे। तो दोस्तों, अ, तो यहाँ पे ये है कि, अ, हम सबसे पहले फीचर्स स्टार्ट करते हैं हम कि आखिर पार्लियामेंट्री गवर्नमेंट के फीचर्स क्या हैं। तो दोस्तों पहला है कि नॉमिनल एंड रियल एग्जीक्यूटिव। तो मैंने यहाँ पे हेडिंग्स दी है, बाकी मैं एक्सप्लेन कर दूंगी। तो, अ, यहाँ पे है कि नॉमिनल एंड रियल एग्जीक्यूटिव। दोस्तों नॉमिनल नॉमिनल पावर अगर मैं कहूँ कि इसके पास नॉमिनल पावर है, कहने का मतलब कि बस दिखाने के लिए पावर है, सेरेमोनियल पावर है, ठीक है, वो रियल पावर किसी और के हाथ में है। रियल पावर जो है वो किसी और के हाथ में होती है, नॉमिनल पावर किसी और के हाथ में होती है। जैसे कि प्रेसिडेंट हमारे यहाँ, प्रेसिडेंट जो है वो फर्स्ट सिटीजन है और प्रेसिडेंट जो है वो नॉमिनल हेड है, यानी कि बस नाम के लिए और बहुत कम पावर होती है प्रेसिडेंट के पास, और जो रियल पावर होती है वो किसके पास होती है, वो हमारे प्राइम मिनिस्टर के पास होती है। तो दोस्तों यहाँ पे जो है प्राइम मिनिस्टर है वो डी फैक्टो है और जो प्रेसिडेंट है वो डी ज्योर है। तो ये कुछ फॉरेनर्स फॉरेन टर्म्स भी है, अगर आपको ध्यान देना है तो दे सकते हैं, वरना आप इग्नोर भी कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे है कि प्रेसिडेंट जो पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है उस पर पहले पहला फीचर है कि वो नॉमिनल एंड रियल एग्जीक्यूटिव, कहने का मतलब प्रेसिडेंट के पास नॉमिनल पावर होता है और प्राइम मिनिस्टर के पास रियल एग्जीक्यूटिव मतलब रियल पावर होता है। यानी कि इसमें दो लोग हैं, एक बस फेशियल रिकग्निशन के लिए, जैसे कि कोई सेरेमोनियल पोजीशन होता है जहाँ जाना होता है होता है तो वहाँ पे जो है वो प्रेसिडेंट अपना रोल इंपॉर्टेंट करते हैं, वहाँ पे उनका रोल इंपॉर्टेंट हो जाता है। क्योंकि दोस्तों हर हर जगह और हर जगह अवेलेबल होना और हर चीज़ फुलफिल करना प्राइम मिनिस्टर के लिए काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि बहुत सारा काम उनके उनके पास ऑलरेडी होता है करने के लिए। तो इसीलिए जो रियल वर्क होता है वो उनके हाथ में होता है। बाकी जो सेरेमोनियल पोजीशंस होती हैं जो वो रिबन काटने का काम होता है और फिर जहाँ अपनी अवेलेबिलिटी दिखानी होती है तो वो प्रेसिडेंट का काम होता है और गवर्नर का काम होता है। स्टेट में हम देखेंगे कि किस तरीके से प्रेसिडेंट और गवर्नर का पावर इक्विवेलेंट है। दोस्तों नेक्स्ट है कि majority party rule. Majority party rule का क्या मतलब है कि जो पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट होती है वहाँ पे लोकसभा में जो political party majority seats secure करती है वो सरकार बनाती है, ये तो हमें पता है सिंपल। और जो पार्टी का होता है लीडर होते हैं उसी को हम प्राइम मिनिस्टर बनाते हैं, और कौन अपॉइंट करता है, प्रेसिडेंट करते हैं। तो दोस्तों सिंपल है, हमें पता है कि इलेक्शन होती है, इलेक्शन में जिसका पचास परसेंट से ज़्यादा सीट आता है वो उसकी सरकार बनती है। तो दोस्तों यहाँ पे ये होता है कि पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में ऐसा होता है मेजॉरिटी पार्टी रूल करती है, माने सरकार बना लेती है, और फिर उस उस पार्टी के जो लीडर होते हैं उसको प्राइम मिनिस्टर बनाया जाता है, और फिर प्राइम मिनिस्टर को कौन अपॉइंट करता है, तो प्रेसिडेंट अपॉइंट करते हैं। और जो दूसरे लीडर्स होते हैं जैसे कि पोर्टफोलियोज हो गए ना, डिपार्टमेंट्स लीडर्स हो गए, जैसे कि प्राइम मिनिस्टर आ गए तो प्राइम मिनिस्टर हैं अपने हिसाब से लीडर्स चूज़ करेंगे। तो मान लो कैबिनेट में इन्होंने बीस लीडर चूज़ किया, ठीक है, तो अब ये बीस लीडर को कौन अपॉइंट करेगा, तो उनको भी ये जो है प्रेसिडेंट ही अपॉइंट करेंगे। लेकिन एक्चुअली रियल में जो है प्राइम मिनिस्टर ही बताते हैं कि कौन कौन होगा कैबिनेट में, लेकिन अपॉइंटमेंट का काम जो दिखाना होता है कि जो ओथ लेना होता है कि हाँ आप जो साइन करना होता है कि हाँ आप कैबिनेट में हैं, आप लोग हैं, तो उस काम को कौन करता है, प्रेसिडेंट करते हैं। यानी कि अपॉइंटमेंट का काम प्रेसिडेंट का होता है, बट बताता कौन है कि किसको अपॉइंट करना है, रियल पावर किसके पास होती है, तो वो होती है प्राइम मिनिस्टर के पास।
और दोस्तों अगर आप कहोगे कि अगर मेजॉरिटी आती ही नहीं है तो, तो वहाँ पे दोस्तों अगर मान लो किसी की सरकार नहीं बनती है, मेजॉरिटी नहीं आती है एक सिंगल पार्टी की, तो वहाँ पे फिर हम क्या करते हैं, गठबंधन कहते हैं ना, कोलिशन की सरकार बनती है, कोलिशन गवर्नमेंट बनती है। जैसे कभी बिहार में आप देख रहे हैं कितना सीन चल रहा है, तो फिर वहाँ पे प्रेसिडेंट बोलते हैं कि प्रेसिडेंट इनवाइट करते हैं गवर्नमेंट फॉर्म करने के लिए कि जिसको भी कोलिशन बनाना है, गठबंधन करके सरकार बनाना है तो वो बना लीजिए, तो वहाँ प्रेसिडेंट बोलते हैं। तो नेक्स्ट है दोस्तों कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी। जो कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी का ये मतलब होता है कि ये जो पार्लियामेंट्री गवर्नमेंट का एक बेडरॉक, एक पिलर है, ये वाला जो प्रिंसिपल है, ठीक है, कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी, एक लोगों के कंधे पर रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं होती है, डूबेंगे तो सब डूबेंगे, ये वाला कॉन्सेप्ट होता है दोस्तों। और ये आर्टिकल 75 में साफ साफ लिखा गया है। और क्या लिखा गया है, ये बताया गया है कलेक्टिव में जो रिस्पॉन्सिबिलिटी में कि जो मिनिस्टर्स होंगे वो पार्लियामेंट के कलेक्टिवली रिस्पॉन्सिबल होंगे और लोकसभा के इन पर्टिकुलर। जैसे कि दोस्तों लोकसभा में जो सरकार होती है, ठीक है, लोकसभा के जो लीडर्स होते हैं उनकी डायरेक्ट इलेक्शन होती है, है ना, उनको वोटिंग की जाती है डायरेक्टली। तो जो कैबिनेट मिनिस्टर्स होते हैं तो वो लोकसभा के ही रिस्पॉन्सिबल होते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों ये बोलते हैं कि तैरेंगे तो साथ में, ऐसा बोला जाता है, और डूबेंगे तो साथ में। तो इसका ये मतलब होता है कि लोकसभा जो है कभी भी मिनिस्ट्री को <clears throat> गिरा सकती है, सरकार कभी भी गिर सकती है, ठीक है। और जब एक लोग गिरेंगे तो मतलब सबको रिज़ाइन करना पड़ेगा। और ये कब होगा, ये जब होगा collective responsibility, confidence, no confidence motion का कॉन्सेप्ट होता है, नो कॉन्फिडेंस मोशन। दोस्तों नो कॉन्फिडेंस मोशन, ये सारे चीज़ें हम बहुत डिटेल्स में पढ़ेंगे आगे, ठीक है। यहाँ पे मैं आपको एक, एक बेसिक फीचर्स के बारे में बता रही हूँ कि आप एक आइडिया रख लो कि पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में कैसा होता है, क्या होता है, प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट क्या है, कैसा है, मेरिट्स कैसे हैं, डिमेरिट्स क्या है, और हमने क्यों आखिर पार्लियामेंट्री ही सिस्टम अडॉप्ट किया, हमने प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट क्यों नहीं किया, जबकि कभी कभी वो ज़्यादा बेटर है। इवन यूपीएससी मेन्स में ये सवाल पूछा जा सकता है कि प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट जो है इंडिया क्यों नहीं अडॉप्ट कर सकता है, अभी भी हम बदलाव करके पार्लियामेंट्री से प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट की तरफ क्यों नहीं स्विच कर सकते हैं। दोस्तों ये पॉलिटी का काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो दोस्तों यहाँ पे आप लिंक कर, लिंक भी कर सकते हैं कि हमने पता है, हमने पता है कि इलेक्शन होती है, मेजॉरिटी पार्टी आती है, तो सिंपल तरीके से आप इस, आपको रटने की ज़रूरत नहीं है, बस आप दिमाग में रख लो कि हाँ कि क्या होता है। आप यहाँ पे हेडिंग्स में आप खुद से भी कुछ हेडिंग दे सकते हो, ऐसा नहीं है कि यही हेडिंग कंपलसरी होता है। अगर आपका कॉन्सेप्ट क्लियर है तो आप खुद से भी अपना आंसर बना सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे हमने देखा कि नॉमिनल एंड रियल एग्जीक्यूटिव होता है, तो हमने देखा है कि हमारे यहाँ प्रेसिडेंट जो है और प्राइम मिनिस्टर है, तो प्राइम मिनिस्टर के पास रियल पावर होता है, मेजॉरिटी पार्टी रूल होती है, अगर कोई पचास परसेंट से ज़्यादा सीट लेता है तो उसकी सरकार बनती है, और नहीं सरकार बन पाती है तो फिर प्रेसिडेंट कहते हैं कि गठबंधन कीजिए आप लोग, प्रेसिडेंट इनवाइट करते हैं, फिर सरकार जल्दी से बनाइए, क्योंकि दोस्तों गवर्नमेंट बनना ज़रूरी है, गवर्नमेंट नहीं बनेगा तो गवर्नेंस कैसे होगा, ठीक है।
कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी, कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी का मतलब है कि अगर एक होता है नो कॉन्फिडेंस मोशन, मतलब लोकसभा में मान लो कि मान लो कि ये लोकसभा है, ठीक है, यहाँ पे सारे कैबिनेट और मिनिस्टर्स लोकसभा के बैठे हुए हैं और यहाँ जिसकी सरकार है उसके भी कैबिनेट तो ऑब्वियसली बैठे ही होंगे, ठीक है। तो यहाँ पे अगर लोकसभा ने कह दिया कि यहाँ पे नो कॉन्फिडेंस मोशन होना चाहिए, ठीक, इसका मतलब ये हुआ कि दोस्तों वोटिंग होगी फिर से, और अगर वो वोटिंग जो है, अगर वो वोटिंग, तो दोस्तों मोटा मोटी ये है यहाँ पे कि नो कॉन्फिडेंस मोशन जो होता है, जो अपोजिशन पार्टी होती है वो जो रूलिंग पार्टी होती है उसके अगेंस्ट लगाती है। नो कॉन्फिडेंस का मतलब कि लोकसभा को कॉन्फिडेंस नहीं रह जाता है, जो करंट सरकार होती है, जो तत्काल की जो गवर्नमेंट चल रही होती है उसमें कॉन्फिडेंस नहीं रहता है, तो वो लोग ऐसा मोशन पास करते हैं। फिर स्पीकर का रोल आता है वहाँ पे, स्पीकर डिसाइड करते हैं कौन सा डेट होगा मोशन पास करने के लिए। दोस्तों अगर मान लो कि ये कैबिनेट बैठे हैं, इसमें सारे मिनिस्टर्स हैं लोकसभा के, तो लोकसभा में कोई अपोजिशन का उठा और बोला कि मुझे ऐसा लगता है कि नो कॉन्फिडेंस मोशन पास करा देना चाहिए, मुझे सरकार में लगता है मेजॉरिटी ख़त्म हो गई है। तो दोस्तों अगर मोशन पास होता है तो मान लो इसमें, क्योंकि आपको पता है लोकसभा में एग्जिस्ट करने के लिए पचास परसेंट से ज़्यादा आपकी सपोर्टर्स होने चाहिए। तो दोस्तों यहाँ पे क्या हुआ कि मान लो कि लोकसभा में आए और फिर जब नो कॉन्फिडेंस मोशन पास हुआ तो बहुत सारे मिनिस्टर्स ने करंट गवर्नमेंट को सपोर्ट ही नहीं किया, तो वहाँ पे सरकार आपकी गिर जाएगी। तो मोटा मोटी यही बात है। कहने का ये मतलब है कि कोई फिक्स नहीं होता है, ठीक है। आ, ऐसा तो पाँच साल की टेन्योर फिक्स्ड होती है, बट उसके पहले भी क्या हो सकता है कि अगर नो कॉन्फिडेंस मोशन पास हो जाता है तो वहाँ पे सरकार गिर जाती है और फिर नए तरीके से चीज़ें चीज़ों को आगे बढ़ाना पड़ता है। तो यहाँ पे दोस्तों ये पॉइंट था, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये, इसीलिए मैंने इस पर ज़्यादा टाइम दिया। पॉलिटिकल होमोजेनिटी, दोस्तों जो पॉलिटिकल होमोजेनिटी है इसका ये मतलब होता है कि जो यूजुअली जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स होते हैं वो एक ही पॉलिटिकल पार्टी के होते हैं, तो इसीलिए वो एक ही जो है पॉलिटिकल आइडिया भी शेयर करते हैं। तो तो जब कोalition की गवर्नमेंट होती है तो इसमें क्या होता है कि वहाँ पे जो है वो कंसेंसस हो जाती है, बहुत ज़्यादा लड़ाई झगड़ा नहीं होती है, एक जैसे विचार होते हैं। Dual double membership, double membership का मतलब ये हुआ कि जो मिनिस्टर्स होते हैं वो लेजिस्लेचर्स के भी मेंबर होते हैं और एग्जीक्यूटिव के भी मेंबर होते हैं। इसका मतलब ये है कि जो पर्सन है वो ऐसा नहीं है कि वो पर्सन द इसमें person can not be a minister without being a member of parliament. लेकिन दोस्तों ऐसा होता है कि मान लो कि कोई मिनिस्टर बन गया लेकिन वो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट अभी नहीं है, तो उसको छः महीने की टाइम दी जाती है कि आप छः महीने का टाइम दी जा रही है आपको, अगर उस छः महीने में भी वो नहीं अपना वो कर पा रहे हैं, प्रूव कर पाते हैं, तो फिर उनकी जो मिनिस्टर्स का पद होता है वो छीन ली जाती है। उसके बाद दोस्तों leadership of the prime minister, तो leadership of the prime minister का मतलब भी वही हुआ, आपको पता है प्राइम मिनिस्टर का पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल होता है, ठीक है। तो यहाँ पे वही कह रहा है, Leadership of the prime minister कि यहाँ पे बोला जा रहा है कि काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के लीडर होते हैं, ये पार्लियामेंट के लीडर हैं एंड जो पार्टी इन पावर है उसके भी लीडर हैं। तो इसका जो है, इनका रोल जो है वो काफ़ी फंक्शन ऑफ द गवर्नमेंट में काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में। Dissolution of the lower house, जैसे कि dissolution of the lower house का मतलब होता है कि जो लोअर हाउस है यानी कि लोकसभा, पार्लियामेंट में दो हाउसेस होते हैं, एक लोकसभा एक राज्यसभा। तो लोअर हाउस यानी कि लोकसभा, उसको डिसॉल्व किया जा सकता है। कौन करेगा? President, on the recommendation of prime minister. Prime minister के रिकमेंडेशन पे प्रेसिडेंट क्या करेंगे? डिसॉल्व कर देंगे लोअर हाउस को, या फिर वो एडवाइस करते हैं प्रेसिडेंट को कि मतलब पाँच साल के पहले है ना, एक्सपायरी ऑफ इट्स टर्म के पहले और फ्रेश इलेक्शंस हेल्ड करने के लिए बोला जाए। तो इसका ये मतलब होता है कि एग्जीक्यूटिव एंजॉय करते हैं right to get legislatures dissolved in the parliamentary system. तो इसका भी यही मतलब हुआ। यहाँ पे पता चलता है दोस्तों कि प्राइम मिनिस्टर का कितना ज़्यादा पावर होता है। और दोस्तों एक लास्ट है सीक्रेसी। तो सीक्रेसी में क्या होता है कि जो मिनिस्टर्स होते हैं, आपको कुछ प्रोसीजर का, कुछ बहुत सारी चीज़ों के इन्फॉर्मेशन को क्या होता है, प्राइवेट रखना पड़ता है और उसके प्रोसीडिंग्स, पॉलिसी और डिसीजंस को बहुत और डिस्क्लोज नहीं करना पड़ता है, ठीक है। इसीलिए दोस्तों जो है मिनिस्टर्स जो होते हैं वो ओथ लेते हैं। किस चीज़ का ओथ लेते हैं? शपथ लेते हैं। वो सीक्रेसी का शपथ लेते हैं जब अपने ऑफिस में एंटर करने के पहले। और ये शपथ कौन दिलाता है? तो ये प्रेसिडेंट ही दिलाते हैं। दोस्तों ये था features of the parliamentary form of government. I hope आपको ये समझ में आया होगा। दोस्तों नेक्स्ट लेक्चर में मैं आपको बताऊंगी कि प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट के फीचर्स क्या हैं और मेरिट्स डिमेरिट्स काफ़ी डिटेल्स में बताऊंगी। तो आई होप अगर आपको ये वीडियो ना समझ में आया दोस्तों तो आप रिपीट पे देख, अ, सुनना और Lakshmikanth किताब जो है वो भी साथ में प्रीफर करना। तो आज के लिए इतना ही, थैंक यू.